दोस्तो स्वागत है आप सबका आज की एक और नई सांदार फ्रेस्ट वीडियो के साथ इस वीडियो पर हम स्वाराज की तरफ से रसांटली लाँच दो हजार तेज लटेश्ट मॉडल का फुल डेल रिवीव करने वाले है और दोस्तो स्वाराज कंपनी ने इस ट्रेक्टर को मीडियम किसान के लिए लाँच किया है जो कि एक मीडियम किसान है और मीडियम ट्रेक्टर लेना चाहते हैं कम प्राइस के साथ में तो सबसे पहले अगर दोस्तो बात करें इसके प्राइस की तो यह ट्रक्टर आपको 5,30,000 से लेकर 5,60,000 की बीच में मिल जाता है दोस्तो इसकी प्राइस हलकी उपर नीचे हो सकती है डिपेंड करता है आप कौन से मॉडल और किसी स्टेट से ले रहे हैं दोस्तो बहुत से लोगों कमेंट रहता है कि सौराज का ट्रेक्टर बहुत जादा डीचल लेता है दोस्तो इस वीडियो पर मैं इस ट्रेक्टर का पूरा माईलेज बताने वाला हूँ कि यह ट्रेक्टर कितना माईलेज देगा और इसकी SFC कितनी मिल जाती है तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इसके इंजिन की तो company ने इसमें naturally aspirated forest rock direct injection diesel engine दिये है जो कि यह tractor इंजिन के 2400 RPM के साथ में 35 HP की तागत generate कर देता है यही नहीं दोस्तों अगर बात करें इसके engine cubic capacity की तो इसमें आपको 2572 CC का water cooled दमदार engine देखने को मिल जाता है अगर बात करें इसके front axle की तो front axle आप देख सकते हैं जो 17735, 17744 और 17742 आता है same to same उसी के तरह आपको axle मिल जाता है लेकिन इसमें आपको non adjustable straight type axle दिया गया है अगर बात करें इसके front tire size की तो इसमें आप देख सकते हैं 600.001 का front tire size मिल जाता है जो की 11735 FEE model पर भी यही front tire size दिया जाता है अगर बात करें fuel system की तो इसमें आपको micro boss का airline pump मिल जाता है और इसमें company ने double double diesel filter दिये है साथी दोस्तो इसमें आपको एक water separator भी मिल जाता है जो की diesel को पानी से अलग कर देता है three stage while water type का air filter दिया गया है अगर बात करें इसके plate form की तो plate form आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है और single पैदान दिया गया है दोस्तो इसका plate form same to same साथ 735 FEE में जो दिया जाता है वही दिया गया है अगर बात करें clutch की तो इसमें आपको dual clutch मिल जाता है दोस्तो स्वाराज में आप देख सकते हैं plate form जो है इसी तरह का दिया जाता है और इसमें आपको एक system और भी जादा बहतर मिल जाता है जो कि इस tractor को और भी जादा खास बना देता है दोस्तो स्वाराज के हर module पर आपको foot step पर मिल जाता है यानि कि अगर आप tractor लंबे समय तक चला रहा है तो इसमें आप tractor पर पैर रखकर बड़े आसानी से अपना tractor थोड़ा देर तक चला सकते हैं जिससे की पैर दर्द नहीं करते हैं दोस्तो यह system स्वाराज के ही module पर दिया जाता है जो कि आज तक मैंने किसी भी tractor पर नहीं देखा है अगर बात करें इसके कुछ और भी advanced features की तो इसमें company ने hydraulic log भी दिया है जो कि काफि सैप्टी का log ये use करता है दोस्तो यह आप देख सकते हैं इस tractor में hydraulic log की position यहाँ पर मिल जाती है अगर आप अपना tractor से implement कहीं भी ले जा रहे है तो अपने इस implement को ले जाते समय इस log का use कर सकते है जिससे कि आपकी hydraulic बगारा पर जटका नहीं लगता है और आपकी hydraulic थोड़ा और लंबी समय तक चलती है दोस्तो अगर बात करें इसके rear charge की तो इसमें आपको देख सकते हैं C8 का company fitted 1248 का rear charge मिल जाता है जो कि यह tractor 35 HP का डेगरी के अंदर आता है जिस हिसाब से company ने इसमें काफी अच्छा tire size दिया है दोस्तो सौराज ने इसे 35 HP का डेगरी के अंदर launch किया है लेकिन इसमें आपको power steering भी मिल जाती है यानि कि दोस्तो आप देख सकते हैं company ने इसमें double-double tandem pump लगा कर दिये हैं जो कि एक hydraulic के लिए मिल जाता है और एक steering के लिए मिल जाता है दोस्तो दोनों pump अलग-अलग होने से hydraulic और power steering काफी जादा आई smooth चलती है यानि कि दोनों के sensing काफी जवरजस्त हो जाती है उसे के उपर आप देख सकते हैं 36 amp का alternator लगा कर दिया है जो कि यह alternator बैटरी को काफी fast charge कर दिता है दोस्तो यह tractor 17735 FE के जैसे ही full features के साथ में launch किया गया है इसमें भी आपको डाई किलो वाट की 12 बोल्ड self motor मिल जाती है इसमें आप देख सकते हैं इसकी position company ने यहाँ पर रखी है यह tractor काफी जवरजस्त features के साथ में company ने launch किया है इसमें भी आपको 12 बोल्ड 88 age की भारी भर कम battery मिल जाती है जो कि आप देख सकते है इसमें आपको side mount battery मिल जाती है hydraulic filter की position आप देख सकते है यहाँ पर मिल जाती है अगर बात करें इसके front की तो front का look आप देख सकते है front में look company ने कोई changes नहीं किया है यह आप देख सकते है वही पुराना वाला look मिल जाता है दोस्तों जो सौराज के हर model पर सौराज की तरब से आने वाला सौराज 733 FE 2023 latest model जो की company ने इसे 35 HP का ड़ेगरी के अंदर launch किया है दोस्तों यह tractor पहले भी आता था लेकिन यह red color दो cylinder engine और 33 HP में company ने launch किया था लेकिन दोस्तों जैसे ही इसकी जरूरत बढ़ी किसानों को ध्यान में रखते हुए सौराज ने इसमें काफी जादा बदलाव किया और इसमें आपको 35 HP का fuel efficiency engine दे दिया दोस्तों अगर बात करें इसके कुछ और भी advance features की तो हम इसकी SFC दिखाना चाहेंगे जैसे मैंने पहले ही बताया था हम इसका mileage भी बताएंगे तो आप देख सकते हैं इसमें आपको 272 ग्राम किलोवाट पर घंटे की SFC मिल जाती है दोस्तों अगर मैं compare करूँ इसको सौराज 735 FW model से तो इसकी डीजल खपत उसके अपेक्छा थोड़ी जादा मिलेगी अब दोस्तों बहुत से लोग comment करेंगे यह tractor कम HP का है तो इसका डीजल खपत कम होना चाहिए तो ऐसा नहीं है इसकी SFC आपको 272 की मिल रही है और सौराज 735 FW की 208 की मिलती है यानि कि सौराज 735 FW model इससे कम डीजल लेगा और यह tractor उससे थोड़ा दीजल जादा लेगा दोस्तों हमारे वीवर्स सुवाश चंद गुर्जर जी हमें बहुत पहले से comment कर रहे थे यह tractor का review करने के लिए लेकिन हम इनसे माफिद चाहेंगे भाईया जी आपके comment का यह tractor हमें एजनसी पर मिल नहीं पा रहा था जिसके चलते आपका वीडियो हमने बहुत ही लेट अपलोड किया है अब चलते हैं दोस्तों tractor की पीछे और दिखाते हैं पीछे के लोग साथ ही बात करेंगे इसमें आपको कैसी PTO और lifting capacity कितनी मिलती है दोस्तों अगर बात करें इसकी पीछे के profile की तो पीछे का profile आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है जो कि इसमें आपको हू बहू सब कुछ सौराज 735 FE की तरह ही design किया गया है इसमें भी आपको 3 point linkage मिल जाते हैं जिससे कि आप top link फसा सकते हैं single distributor valve मिल जाता है इसमें आपको company fitted coupler मिल जाता है अगर बात करें इसकी seat की तो इसमें आपको deluxe type की adjustable seat मिल जाती है 7 pin का socket मिल जाता है दोस्तो यानि की यह tractor 35 HP है तब भी इसमें आपको वही features मिलते हैं जो कि सौराज की हर model पर दिया जाते है इसमें भी आपको mobile charging के लिए box अलग से मिल जाता है दोस्तो अगर बात करें हिच की तो हिच आप देख सकते है काफी जादा heavy duty मिल जाती है adjustable point के साथ में मिल जाती है अगर बात करें इसके PTO की तो इसमें आपको 540 standard RPM के साथ में 27.5 HP की PTO power मिल जाती है दोस्तो पीडियर की विसाब से देखा जाये तो इसमें आपको PTO power बहुत ही कम मिलती है सौराज के हर module पर अधिकतर PTO power बहुत ही कम दी जाती है अगर बात करें इसके Lifting capacity की तो इसमें आपको 1300 kg के Lifting capacity मिल जाती है अगर बात करें इसके Real XL की तो इसमें आपको double invert reduction type पर यह लगसल मिल जाते है दोस्तो अगर बात करें hydraulic control की तो इसमें आपको 2 lever मिल जाते है position control lever और drop control lever अगर बात करें steering की तो steering आप देख सकते हैं वही पुराना लुक वाली मिल जाती है दोस्तो यह tractor पावरी steering में है और सनाल में आप साधर steering की लेख सकते हैं जिसके चलते इसकी steering थोड़ी सी मोटी बनाई गई है अगर बात करें इसके dashboard की तो dashboard आप देख सकते हैं सब कुछ आपको वही पुराना वाला लुक मिल जाता है single piece पूनट दिया गया है और 46 लेटर का fuel tank मिल जाता है तो दोस्तो यह है tractor की ऊपर का वियूग आप देख सकते हैं कुछ इससरे गह मिल जाता है काफी अच्छी जगह मिल जाती है यह मैं दिखाना चाहूँगा तो देख सकते हैं साइट से लुक कुछ इससरे गह मिलता है सीट के सामने भी आपको काफी अच्छी जगह मिल जाती है तो दोस्तो ट्रेक्टर का लुक एक बार और देख सकते हैं आप कुछ इससरे का मिल जाता है जो कि यह ट्रेक्टर हूब हूब सौराज के 735 FW, 742, 7444 के जैसे ही डीजाइड किया गया है लेकिन थोड़ी इसकी लंबाई चोड़ाई घट जाती है तो दोस्तो आसा करता हूँ यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा दोस्तो आँगे ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल जरू सब्सक्राइब करें साथ घंटी भी दवा दें ताकि अंगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे तो मिलते हैं दोस्तो अंगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार